हम लोग यदि अपने चहेते एक्सेल की बात करें और उसमें हम फाइल साइज अगर केबीज से अगर एमबीज की तरफ चलें तो हमारे ये चहेते एक्सेल साहब दम तोड़ने लगते हैं। आपने देखा होगा जैसे ही फाइल अगर केबीज से एमबीज की तरफ जाता है, that means 10 MB, 20 MB, 30 MB का अगर फाइल हो तो हमारे ये चहेते साहब जो है एक्सेल ये दम तोड़ने लगते हैं। आपने देखा होगा गोला घूमते हुए, आपने गौर किया होगा। लेकिन हमारे पास कुछ टूल ऐसे हैं जो कि इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बहुत ही बेहतरीन अंदाज में दे सकता है, नहीं देता है। तो आज के वीडियो में मैं आप लोगों से बात करना चाहूंगा how to compress the non normalise data using power pivot. तो आगे लेकर चलता हूं वीडियो में आप सभी लोगों को और एमबीज के फाइल को केबीज में कन्वर्ट करने की कोशिश करता हूं यूजिंग Power Pivot. तो आप लोगों को ये डेस्कटॉप पे एक फाइल दिख रहा है Power Pivot कंप्रेस्ड करके, और ये फाइल का साइज केबीज में नहीं एमबीज में है, 23.9 एमबी। और ये 24 एमबी का जो ऑलमोस्ट फाइल है, अगर मैं इसको ओपन करने की कोशिश करूं तो जैसे मैंने बताया था ये गोला घूमना स्टार्ट हो जाएगा। वो झलक आप लोगों को भी दिखाने की कोशिश करता हूं। ये एक्सेल का फाइल है और आप भी सो जाइए और मैं भी सो जाता हूं, ठीक है। बड़े आराम से ये बहुत टाइम लेके खुलेगा, देख लीजिए। अभी भी ये देखो, मैंने बोला था ना गोला घूमना स्टार्ट, ये रहा प्रोसेस, प्रोसेस और प्रोसेस, जबकि बहुत छोटा फाइल है, 24 एमबी का फाइल है, तब भी कितना टाइम ले रहा है वो आप लोग देख सकते हैं। लेकिन मैं अब आप लोगों को लेके चलता हूं एक ब्लैंक स्क्रीन, एक ब्लैंक वर्कबुक ले लेता हूं, जिसमें मैं यही फाइल जो है इस फाइल को मैं कंप्रेस करके यूजिंग Power Pivot, तो मैं अब क्या करता हूं, इसी नॉन नॉर्मलाइज फाइल को Power Pivot में लेके चलता हूं और देखते हैं कि कुछ हमारा Power Pivot जो है इस फाइल का साइज कुछ हद तक रिड्यूस कर पाता है कि नहीं, वो जो 24 एमबी है उसको 21-20 एमबी तक लेके आ पाता है या नहीं, या उससे ज्यादा ला पाता है। Let me check. हमने एक ब्लैंक वर्कबुक ओपन कर लिया है और इस ब्लैंक वर्कबुक में अब मैं जाना चाहूंगा Power Pivot. Power Pivot के बाद कहां जाना चाहेंगे, मैनेज, ठीक है। और यहां से वो जो हमारा वर्कबुक है जो डेस्कटॉप पर रखा हुआ है फाइल, 24 एमबी वाला फाइल, उस फाइल को क्या करेंगे, यहां पे पहले इंपोर्ट कर लेते हैं। और इंपोर्ट कर लेने का मतलब क्या, डेटा मॉडल में आपने ऐड कर लिया ना, उस डेटा को उठा के डेटा मॉडल में ऐड कर लिया। आप 10 लाख, 20 लाख, 40 लाख रो होगा तो डेटा मॉडल में आप उठा के उसको ऐड कर लेंगे। तो यहां पे मेरे पास ऑप्शन है फ्रॉम अदर सोर्सेस, यहां पे जाएंगे और मेरा वो फाइल किस चीज का है, एक्सेल का फाइल है। ये देखिए हमारा मिल गया एक्सेल का फाइल। ये मैं नोटपैड का फाइल अगर आपके पास हो और कितना भी हैवी फाइल हो उसको आप Power Pivot में लाके देखिएगा, बहुत ही छोटा टीनी फाइल बना देगा, बिल्कुल छोटा साइज, कंप्रेस करके उसको। लेकिन कंप्रेस करने के कई सारे मेथड होते हैं जिस मेथड को फॉलो करके ये कंप्रेशन किया जाता है। मैं आगे आने वाले वीडियोस में आप लोगों से डिस्कस करूंगा कि जो कंप्रेस करता है, कंप्रेस करने के पीछे भी तो कुछ ना कुछ एल्गोरिथम चलाता होगा ना, वो क्या एल्गो चलाता है वो आप लोगों से शेयर करना चाहूंगा, ठीक है। अभी के लिए यहां पे मैं सिर्फ कंप्रेशन करके दिखाने की कोशिश कर रहा हूं। मेरा फाइल कौन सा है, एक्सेल का फाइल है। इस पे क्लिक किया, नेक्स्ट पे क्लिक किया और यहां पे इसे ले लेते हैं, यूज हेडर, ब्राउज में चले जाते हैं और मेरा फाइल कहां पे रखा हुआ है, ये रहा डेस्कटॉप पे फाइल रखा हुआ है, power pivot compress. ओपन पे क्लिक करते हैं और यहां से नेक्स्ट। तो हमारे Power Pivot ने ज्यादा टाइम ना लगाते हुए इंपोर्ट इन प्रोग्रेस चल रहा है और ज्यादा टाइम ये लगाएगा नहीं, बस थोड़ा सा गोला इसका भी घूम रहा है, ठीक है। लेकिन ये जो है आपके डेटा को एक जगह सेमुलेट करके डेटा मॉडल में ऐड करने की कोशिश कर रहा है, इसलिए थोड़ा सा टाइम लगा रहा है, फर्स्ट टाइम, ठीक है। जब दोबारा एडिट करने के बोर्ड में लेके आते हैं तो फिर टाइम नहीं लगाता है, एक बार ओपन करने में थोड़ा सा टाइम लगाता है, उसके बाद जब आप उस पर आ, काम कर रहे होंगे तो आपको ज्यादा टाइम नहीं लगाएगा। ये देखिए कितने रो रिट्रीव करके दे दिया आप लोगों को, सात लाख बिरासी हजार रो के आसपास है इसमें, वो उतने सारे रो आपको रिट्रीव करके दे दिया। क्लोज कर दें अब, अब हमें इसकी जरूरत नहीं है। ये रहा हमारा जो डेटा मॉडल में अब हमारा डेटा ऐड हो चुका है। ये रहा, यहाँ पे आप लोग डैक्स मेजर्स लिख सकते हैं और बहुत जल्द आप लोगों के सामने ये डैक्स मेजर्स लेके हाजिर होऊंगा, बहुत सारे फंक्शन इंट्रोड्यूस करूंगा जिसमें डैक्स के, ठीक है। पहले जो हमारा जो बेस वाला काम है वो पहले फंडामेंटल स्ट्रांग हो जाना बनता है, उसके बाद तो आपको डाइव डीप में लेके जाना वो हम दोनों का काम है। तो यहां पे देखिए ये मेरे पास आ चुका है वो डेटा सेट, जो डेटा था एक्सेल वाला फाइल वो मेरे पास इस डेटा मॉडल में ऐड हो चुका है, ठीक है। डेटा मॉडल में ऐड हो जाने के बाद अब काम हमारा खत्म हो चुका है। इस फाइल को क्लोज करके सेव कर देते हैं, फिर चेक करते हैं कि कुछ फाइल का साइज कम हुआ या वही रहा। तो यहीं से कर देते हैं इसको क्लोज और इस फाइल को उठा के यहां वो नहीं दिखेगा, ऐसा नहीं कि पता चला एक्सेल में ढूंढ रहे हो बैठ के, नहीं, वो डेटा मॉडल में दिखेगा फाइल। जब आप Power Pivot में जाएंगे तो यहां एक्सेल में नहीं दिखेगा फाइल, वो आपको कहां पे दिखेगा, देखो ना, मैनेज पे क्लिक करो आप, यहां पे दिखेगा आपका डेटा मॉडल में रखा हुआ है फाइल, Power Pivot में दिखेगा, ठीक है। तो Power Pivot को यहां से क्लोज किया और यहां से मैं फाइल को कर देता हूं सेव। फाइल को इस बार मैं सेव करके कुछ और नाम दे दे रहा हूं, यहां पे मैं नाम दे दे रहा हूं टेस्ट डेटा, ठीक है। टेस्ट डेटा के नाम से मैं डेस्कटॉप पे ही फिर सेव कर रहा हूं और वापस लेके चलता हूं आपको डेस्कटॉप पे और देखते हैं कि दोनों फाइल के साइज में फर्क है या नहीं। ये लीजिए हम आ गए डेस्कटॉप पे और हमारा जो Power Pivot कंप्रेस वाला फाइल ओरिजिनल फाइल था वो एज इट इज है वहां पे 23.9 एमबी, ठीक। और जो हमारा टेस्ट डेटा Power Pivot वाला फाइल है, जरा उसके ऊपर भी एक बार नजर घुमाएं और जरा इस पे कर्सर लेके जाएं। मैंने बोला था मैं आप लोगों को एमबीज से केबीज के सफर पे लेके चलूंगा, वही हुआ। ये 23.9 एमबी का फाइल कन्वर्ट होके 181 केबी में आ चुका है। लेकिन आपको यहाँ पे एक्सेल में फाइल दिखेगा और वहां पर आपको Power Pivot के डेटा मॉडल में वो डेटा ऐड होकर रखा हुआ है, ठीक है। तो जरा फाइल के साइज में जरा फर्क देखिए तो अब आपको पता चल रहा है वो इतना ऑप्टिमाइज्ड क्यों है, क्यों इतने सारे कॉलम्स और रो को अपने अंदर समा लेता है। आपको बताया था ना कि बहुत ही लार्ज अमाउंट ऑफ डेटा भी होगा तो Power Pivot में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, आप उस पर काम कर सकते हो 30 40 50 लाख रो पे, जबकि आप एक्सेल में वो काम नहीं कर सकते हो। ठीक है, उसका मैक्सिमम जो लिमिट है वही बेचारा 10 लाख के आसपास, 10 लाख अड़तालीस हजार के आसपास, बात ही खत्म। ठीक है, ये वजह है। मैं इस पे आपको डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ किसी आने वाले वीडियो में आपको बताऊंगा कि इसके पीछे क्या ऐसा एल्गोरिथम चलाता है ये जिसकी वजह से इतना ज्यादा फाइल की साइज को कंप्रेस कर पाता है। क्योंकि ये जो फाइल का कंप्रेशन है ये आपको वेरी करेगा फाइल टू फाइल। किसी फाइल में अगर ज्यादा डुप्लीकेट नहीं होंगे तो हो सकता है इतना फाइल को कंप्रेस नहीं कर पाए, लेकिन मैक्सिमम 50-60% से तो ऊपर कंप्रेशन कर देता है, कोई प्रॉब्लम नहीं। तो आप लोगों को Power Pivot के ब्यूटी का यह अंदाजा लगा होगा कि उतना ज्यादा रिकॉर्ड ये अपने अंदर कैसे समा लेता है और उस फाइल को कंप्रेस करके कितना छोटा बना सकता है। साथ के साथ आज का वीडियो खत्म करने से पहले आप लोगों से एक सवाल कर लूं। सवाल यह है आप लोगों से कि आपने एक्सेल सीखा है, एडवांस एक्सेल सीखा है, पावर क्वेरी और हमारे Power Pivot का सीरीज ऑलमोस्ट पैरेलल चल रहा है। पावर क्वेरी थोड़ा सा आगे है, ये बेचारा थोड़ा सा पीछे रह गया था, तो इसको हम थोड़ा सा बूस्टअप करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन मैं जानना चाहता हूं कि जैसे पावर क्वेरी में मैंने फोल्डर के डेटा को इंपोर्ट करना सिखाया था, पावर क्वेरी में है आपके पास ऑप्शन, क्या Power Pivot में भी हम फोल्डर के डेटा को इंपोर्ट कर सकते हैं? यदि कर सकते हैं तो आप मुझे बताइए, अगर नहीं कर सकते हैं लेकिन करना चाहते हैं तो भी बताइए, या तो आप बताएंगे या नेक्स्ट आने वाले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। इसी उम्मीद के साथ कि आप लोग जिंदगी में हर दिन हर कदम एक कदम आगे बढ़ने की कोशिश जारी रखते हुए कुछ ना कुछ अपने स्किल्स को एनहांस करने की कोशिश कर रहे होंगे। अब आपसे मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में कोई ना कोई वैल्यू एडेड कंटेंट सिर्फ और सिर्फ आप सभी लोगों के बेहतर कल के लिए। Thank you for your love and support to innozant channel. Thank you दिल से।